नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी को बताऊंगा काला धागा पहनने के चमत्कारी फायदे के बारे में। तो आप सभी से अनुरोध है इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा जो मैं समझाना चाहता हूं। दोस्तों, आपने अक्सर सभी लोगों को काला धागा हाथों में तथा गले में एवं पैर में तथा कमर में पहने हुए देखा होगा, लेकिन इसके चमत्कारी फायदे के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो भी मैं आपको आज काले धागे से संबंधित जानकारी देने वाला हूं वह आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। दोस्तों, जो काला धागा होता है अपने आप में एक अद्भुत दिव्य शक्ति है। जी हाँ दोस्तों, मित्रों, काला धागा के द्वारा हम बुरी से बुरी नज़र को शांत कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं और नज़र लगने से बच सकते हैं। साथ ही साथ इससे हम जो बुरी एनर्जी होती है, यानी कि दोस्तों जो नकारात्मक ऊर्जा होती है, उससे भी अपना बचाव कर सकते हैं। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि जब किसी बच्चे को या किसी जवान व्यक्ति को नज़र लग जाती है तो दोस्तों उसके ऊपर ना तो कोई दवा काम करती है ना कोई दारू। इससे दोस्तों क्या होता है कि वह व्यक्ति एवं बच्चा बहुत परेशान हो जाता है। साथ ही साथ दोस्तों, आपने देखा होगा कि कई बार जब नज़र लग जाती है तो दोस्तों लोगों को बुखार तक हो जाता है एवं उसकी जो दशा होती है वह दिन ब दिन बिगड़ते जाती है। दोस्तों, इसका तोड़ एक ही होता है, या तो हम अपने घर में नज़र उतारते हैं या फिर काला धागा बांधते हैं एवं बांध कर रखते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या करना है कि अगर जब भी आपको नज़र लग जाती है या या फिर दोस्तों कोई नकारात्मक ऊर्जा है जो आपको परेशान करती है, तो दोस्तों आपको क्या करना है, शनिवार के दिन, जी हाँ दोस्तों, शनिवार के दिन आपको जो है एक धागा लेना है। आप चाहें तो उसका डबल प्रयोग कर सकते हैं, आप चाहें तो काले धागे का प्रयोग सिंगल रूप में कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, एक हाथ के बराबर, एक हाथ के बराबर आपको काला धागा लेना है और उस काले धागे को जो है आपको अपने पैर में बांधना है। पैर में बांधने से पहले दोस्तों आप जो है उसमें सात गांठ लगा लें उस काले धागे में, और गांठ लगाने के बाद दोस्तों उस धागे को प्रणाम करके अपने पैर में अथवा या फिर दोस्तों अपने हाथ में या फिर अपने गले में या फिर अपने कमर में पहन लें। इससे क्या होगा दोस्तों, आपको कभी भी कोई बुरी नज़र नहीं लगेगी। साथ ही साथ दोस्तों आपको एनर्जी से बचाव होगा, जो भी बुरी एनर्जी है उससे आप बचे रहेंगे। दोस्तों यह जो काला धागा है ना दोस्तों, अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। जिस प्रकार से लोहे लोहे को काटता है, उसी प्रकार यह काला धागा काली शक्तियों को काटता है, यानी काले जादू आदि को काटने का कार्य करता है। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, आपको यह काला धागा शनिवार के दिन ब्रह्म मुहूर्त में बांधना है, यानी सूरज उगने से पहले पहले आपको जो है काला धागा बांधना है। इसमें कोई भी तंत्र मंत्र नहीं करना है, यह अपने आप में सिद्ध है। दोस्तों, जो काली वस्तु होती है या काला धागा होता है, अपने आप में बहुत चमत्कारी होता है। इसके अंदर दिव्य एवं आकर्षित शक्ति होती है, जिससे कि अपनी तरफ आने वाली किसी भी एनर्जी को यह एब्जॉर्ब कर लेता है। साथ ही साथ उस एनर्जी को यह जो है सकारात्मक ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है, अर्थात आपके अनुरूप ढाल देता है। दोस्तों, कई लोग जो है इस काले धागे को छोटा समझते हैं, लेकिन दोस्तों यह छोटा नहीं है। इसमें कोई कर्मकांड या तंत्र मंत्र नहीं है, बिना तंत्र मंत्र के ही यह अपने आप में प्रभावशाली है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि जो भी काली वस्तु होती है, चाहे कपड़ा हो या धागा होता है, उसके अंदर जो अट्रैक्शन की पावर होती है सबसे अद्भुत एवं अलग होती है। दोस्तों, कई लोग जो है जाने अनजाने में काले धागे को अपने गले में, हाथ में, कमर में पहनते हैं फैशन के कारण, लेकिन इसके इसके जो फायदे हैं उनको कहीं ना कहीं जाने अनजाने में मिलता रहता है। दोस्तों, काला धागा सदियों से प्रयोग किया जाता रहा है और दोस्तों काले धागे को मंत्रों के द्वारा भी सिद्ध करके पहना जाता है। साथ ही साथ दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं, जो मैंने उपाय आपको बताया है यह शनिवार वाले दिन ही करें, तभी आपको प्रभाव दिखाएगा। दोस्तों, आपने देखा होगा कि बहुत सारे छोटे-छोटे बच्चे हैं जो रोने लग जाते हैं, तो दोस्तों उनको जो है आप क्या करें, उनके जो है कान के पीछे या फिर दोस्तों उनके माथे में चांद बना करके टीका लगा दें, बच्चे को नज़र नहीं लगेगी। जो जो बच्चों के पैर होते हैं छोटे-छोटे, उन छोटे बच्चों के पैर के तलवों में आपको जो है काजल लगा देना है काले रंग का। इससे दोस्तों क्या होगा कि बच्चे को नज़र नहीं लगेगी। साथ ही साथ दोस्तों, अगर जो है आप एक काला धागा लेते हैं, काला धागा में सात गांठें मार करके और दोस्तों बच्चे के गले में या फिर बच्चे के बाजू में या पैर में या फिर दोस्तों कमर में पहना दें हाउ चंद्रमा के साथ, तो दोस्तों बच्चे को कभी भी किसी भी प्रकार की नज़र नहीं लगेगी। साथ ही साथ दोस्तों इसको जो है बड़े व्यक्ति भी पहन सकते हैं, जो 18 साल से 20 साल, 25 साल, 50 साल के लोग हैं, वो लोग भी काले धागे का प्रयोग आराम से कर सकते हैं। दोस्तों इसके बहुत ही अद्भुत एवं परिणाम हैं। दोस्तों बुरी नज़र इतनी खतरनाक होती है, अगर किसी को लग जाए तो दोस्तों उस व्यक्ति का सत्यानाश कर देती है। लेकिन दोस्तों अगर आप काले धागे का प्रयोग करते हैं, पहनते हैं, तो दोस्तों आपको जो बहुत लाभ होगा, दोस्तों बहुत शर्तिया लाभ होगा। लेकिन दोस्तों आपको विश्वास रखना पड़ेगा, तभी आपके साथ यह चीज़ें संभव हो सकेंगी। उम्मीद करता हूँ यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपकी कोई सवाल है हमसे ज़रूर कमेंट में पूछें। धन्यवाद।